नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग मोहम्मद रफी साहब के एक ऐसे बहुत ही खूबसूरत गीत के बारे में बात करने वाले हैं, जिस गीत को बॉलीवुड के कई ऐसे सुप्रसिद्ध singeron ने अपनी आवाज़ दी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को 1964 की फिल्म Dosti तो याद ही होगा और ये फिल्म सुपर डुपर हिट रही और इस फिल्म के जितने भी गीत थे सभी बेहद ही ज़्यादा पॉपुलर हुए। लेकिन दोस्तों, इस फिल्म की एक गीत काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई और उस गीत को बहुत सारे singeron ने अपनी आवाज़ दी है। गीत के बोल हैं, चाहूँगा मैं तुझे sanjh savere, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज़ मैं ना दूंगा। इस गीत को बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद रफी साहब ने सुधीर कुमार साहब के लिए गाया था और बहुत ही बढ़िया संगीत laxmikant pyarelal जी ने दिया था और लिरिक्स मजरूह सुल्तानपुरी साहब ने दिया था। और मेरे ख्याल से आप लोगों ने मोहम्मद रफी साहब की आवाज़ में यह गीत सुने ही होंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है इसी गीत को ही mohammed aziz, shabbir kumar, sonu nigam, javed ali, vipin suchdeva जैसे singeron ने अपनी आवाज़ दी है। तो चलिए पहले बात करते हैं हमारे हर दिल अजीज़ mohammed aziz साहब का। दोस्तों, मोहम्मद रफी साहब के इस बहुत ही खूबसूरत गीत को mohammed aziz साहब ने भी बहुत ही अपनी बेहतरीन आवाज़ में अपनी आवाज़ दी है और इस गीत को mohammed aziz साहब के आवाज़ में भी दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया है, आप लोग जानते ही हैं। और अक्सर mohammed aziz साहब लाइव प्रोग्रामों में ये गीत गाया करते थे, आप लोग जानते ही हैं। तो आइए दोस्तों, mohammed aziz साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में ये गीत सुनते हैं।
चाहूंगा मैं तुझे sanjh savere।
तो चलिए हमारे दूसरे नंबर पे हैं बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक shabbir kumar साहब। दोस्तों, मोहम्मद रफी साहब के इस बहुत ही खूबसूरत गीत को shabbir kumar साहब ने भी बहुत ही अपनी बेहतरीन आवाज़ में अपनी आवाज़ दी है। यूं तो shabbir kumar साहब भी अक्सर लाइव प्रोग्रामों में ये गीत जो है वो गाया करते हैं और आप लोगों ने गीत सुने ही होंगे। लेकिन दोस्तों, एक लाइव कंसर्ट में shabbir kumar साहब ने इस गीत को गाया जिसे लोग आज भी पसंद करते हैं और बहुत ही क्लियर क्वालिटी में ये गीत सुनने को मिलता है। और मेरे ख्याल से आप लोगों ने गीत सुने ही होंगे, नेट पे अवेलेबल भी है। तो आइए दोस्तों, shabbir kumar साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में ये मोहम्मद रफी साहब का गीत सुनते हैं।
चाहूंगा मैं तुझे sanjh savere।
तो चलिए हमारे तीसरे नंबर पे हैं बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक sonu nigam साहब। दोस्तों, sonu nigam साहब ने मोहम्मद रफी साहब के तकरीबन जितने भी गीत हैं सभी गीतों को अपनी आवाज़ दी है, आप लोग जानते ही हैं। लेकिन चाहूँगा मैं तुझे sanjh savere इस गीत को भी बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में सोनू निगम साहब ने भी अपनी आवाज़ दी है, जिसे दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया है। यूँ तो सभी लोग जानते हैं कि मोहम्मद रफी साहब के इस बहुत ही खूबसूरत गीत को सोनू निगम साहब ने भी अपनी आवाज़ दी है और बहुत ही ज़्यादा सोनू निगम जी की आवाज़ में ये गीत जो है वो सुनने को मिलता है। तो आइए दोस्तों, सोनू निगम साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में ये गीत सुनते हैं।
चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे।
तो चलिए हमारे चौथे नंबर पे हैं बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक vipin sachdeva जी। यूँ तो दोस्तों vipin sachdeva जी ने मोहम्मद रफी साहब के बहुत सारे गीत हैं जिन गीतों को अपनी आवाज़ दी है, आप लोग जानते ही हैं। लेकिन दोस्तों vipin sachdeva जी ने 1964 की फिल्म Dosti का गीत चाहूँगा मैं तुझे sanjh savere, इस गीत को भी बहुत ही अपनी खूबसूरत आवाज़ में अपनी आवाज़ दी है, जिसे लोग आज भी सुनना पसंद करते हैं। यूं तो vipin sachdeva जी लाइव प्रोग्राम में भी ये गीत गाया करते हैं, इसके साथ ही कैसेट में भी vipin sachdeva जी ने अपनी आवाज़ दी है।
चाहूंगा मैं तुझे sanjh savere।
तो चलिए हमारे पांचवें नंबर पे हैं बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक javed ali साहब। दोस्तों बहुत ही कम लोगों को पता है कि बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गायक javed ali साहब ने मोहम्मद रफी साहब के इस बहुत ही खूबसूरत गीत को भी अपनी आवाज़ दी है। और javed ali जी अक्सर लाइव प्रोग्रामों में ये गीत जो है वो गाया करते हैं। कैसेट तो नहीं निकली है इनकी आवाज़ में, लेकिन अक्सर लाइव प्रोग्रामों में गाया करते हैं। तो दोस्तों आइए इस बहुत ही खूबसूरत गीत को हम लोग javed ali साहब के बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में सुनते हैं।
चाहूंगा मैं तुझे sanjh savere।
तो दोस्तों बॉलीवुड के पांच सुप्रसिद्ध सिंगर हैं जिन लोगों ने मोहम्मद रफी साहब के इस बहुत ही खूबसूरत गीत को अपनी आवाज़ दी है। यूं तो इन सिंगरों के साथ ही और बॉलीवुड के कई ऐसे सुप्रसिद्ध सिंगर हैं जिन लोगों ने इस गीत को अपनी आवाज़ दी है, आप लोग जानते ही हैं। तो दोस्तों आप लोगों को मोहम्मद रफी साहब का ये बहुत ही खूबसूरत गीत जो है वो किसके आवाज़ में आप लोगों को सबसे अच्छा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे पूरा उम्मीद है ये जानकारी जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।